वेलकम दोस्तों, The Mission Development Academy में आप सभी का स्वागत है। और आज हम बात करेंगे अध्याय नंबर थ्री, जिसका नाम है आरंभिक नगर। देखिए, उससे पहले हम पढ़ लेते हैं जो हमारे यहाँ पे एक डिस्क्लेमर दिया हुआ रहता है, जैसे पुराने भवन का संरक्षण। और ये किसने लिखा है? जसपाल और हरप्रीत। अपने घर के पास वाली जसपाल और हरप्रीत के पास, घर के पास एक गली है जिसमें क्रिकेट खेल रहे हैं। उन्होंने देखा कि कुछ लोग उस खंडर घर की तरफ जा रहे हैं जिस गली के बच्चे पुतहा कहा कहा करते थे। एक ने कहा, इसकी वास्तुकला को देखो, क्या आपने कहीं लकड़ी पर इतनी सुंदर नक्काशी देखी है? दूसरी महिला ने कहा, हमें मंत्री जी को पत्र लिखकर कहना चाहिए कि वे इस खूबसूरत घर को सुरक्षित रखने के लिए इसकी मरम्मत कराने की व्यवस्था करें। ये सब सुनकर जसपाल और हरप्रीत सोचने लगे कि इस पुराने खंडहर घर के लोगों का रहन सहन कैसा होगा। तो ये इनके विचार थे। और सबसे पहले बात करते हैं हड़प्पा की कहानी। ठीक, हड़प्पा नगर आपने सुना होगा आस पास या मतलब अपने भाई बहनों से। देखिए, हड़प्पा अक्सर पुरानी इमारत अपनी कहानी बताती है। जितनी पुरानी इमारत रहती है आपके घर के आसपास, वे अपनी कहानी खुद बताती है कि ये किस तरह की थी। क्योंकि जो इमारत का शेप रहता है, आकृति, उसमें से क्या आधा टूट जाता है, लेकिन हमें पता चल जाता है कि किस तरह की इमारत हो गई है, जब ये इमारत बनी हुई किस टाइप की होगी। लेकिन आज तो ये खंडर होगी, तो इसकी इमारत को देख के हमें पता चल जाता है कि ये किस तरह की इमारत होगी। ठीक, लगभग एक डेढ़ सौ साल पहले जब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी। देखिए, डेढ़ सौ साल पहले भारत में पंजाब में रेलवे लाइन बिछाई रही थी। जो रेल की पटरियाँ रहती है ना, ये पंजाब में बिछाई जा रही थी। तो इस काम में जो इंजीनियर थे उनको हड़प्पा पुरास्थल मिला। देखिए, पुरास्थल का मतलब होता है पुराने स्थल। हड़प्पा पुरास्थल मिला जो आधुनिक पाकिस्तान में है, जो आज के ज़माने में पाकिस्तान में है अभी। क्योंकि एक डेढ़ सौ साल पहले जब भारत एक था, उसके बाद भारत पाकिस्तान अलग हो गए, तो जो भी जो स्थान मिला है वो कहाँ पे है? पाकिस्तान में है आज, जहाँ से अच्छी ईंटें मिली है। ये सोचकर वे हड़प्पा के खंडरों से हजारों ईंटें उखाड़ ले गए, ठीक, जिससे उन्होंने रेलवे लाइनें बिछाई। ठीक, इससे कई इमारतें पूरी तरह नष्ट हो गई। उसके लगभग अस्सी साल पहले पुरातत्वविदों, मतलब जो पुरानी चीज़ों की खोज करते हैं उनको बोलते हैं पुरातत्वविदों, इन स्थल को ढूंढा। लगभग अस्सी अस्सी साल पहले जो पुरातत्वविदों थे, मतलब जो पुराने चीज़ों को ढूंढते हैं, उन्होंने इसकी खोज फिर से प्रारंभ की। और जब उन जब उन्होंने खोजा तो उन्होंने क्या मिला? देखिए उन्होंने क्या क्या मिला। उनको मिला एक एक तो उपमहाद्वीप, खंडहर उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। उनको पता चला कि ये जो खंडहर है ये पुराने महा महानगर में से एक है। क्योंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पुरास्थलों में से जो इमारतें और चीज़ें मिली उन्हें हड़प्पा सभ्यता की इमारत कहा गया। मतलब इसके बाद जितनी भी इमारतें मिली है उनको हड़प्पा सभ्यता ही कहा गया है। इन शहरों का निर्माण लगभग सैंतालीस सौ साल पहले हुआ। मतलब ये उन्होंने अनुमान लगाया जो पुराने पुरातत्वविद थे कि ये शहर कितने साल पुराने होंगे, तो इससे अनुमान पता चला कि ये शहर लगभग सैंतालीस सौ साल पुराने थे। ठीक, इन नगरों की क्या विशेषता थी? अब इन नगरों की कुछ विशेषता भी होगी कि यहाँ पे क्या, ठीक, इन नगरों की क्या विशेषता थी, तो देखिए इन नगरों की विशेषता, इन नगरों में से कई तो दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया है। जो ये नगर थे इनको दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया है। ठीक, देखिए पश्चिमी भाग छोटा था लेकिन ऊंचाई पर होता था। पश्चिमी भाग दो भागों में विभाजित किया, पहला है पश्चिमी भाग जो कि छोटा होता था और ऊंचाई पर बना होता था, और दूसरा है पूर्वी हिस्सा जो कि बड़ा होता था और निचले इलाकों में होता था। देखिए इन नगरों को दो भागों में विभाजित किया गया था, एक तो पश्चिमी भाग जो छोटा और ऊंचाई पर बना होता था, छोटे होते थे लेकिन ऊंचे स्थानों पर बने होते थे, और दूसरा है पूर्वी हिस्सा जो कि बड़ा होता था और निचले इलाकों, छोटे मतलब नीचे वाले इलाकों में बना होता था। और ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग कहा। ठीक, जो ऊंचाई वाले भाग होते हैं उनको पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग, दुर्ग कहा। मतलब जो स्थान ऊंची ऊंचे स्थान है उसे क्या है? नगर दुर्ग। नगर दुर्ग का मतलब होता है ऊंचाई वाले स्थान पर। ठीक, ऊंचाई वाले स्थान पर जो भाग है ना उसे नगर दुर्ग कहते हैं। ठीक है, पहाड़ी पर कोई किला बना हुआ है या कोई नगर बसा हुआ है तो वो नगर का दुर्ग, दुर्ग मतलब ऊंचे स्थान पे नगर के। और निचले हिस्से को क्या कहा? निचला नगर। ठीक, जो ऊंचे हिस्से पे है उसे नगर दुर्ग कहा गया, और जो नीचे निचले हिस्से में नगर है उसको कहा गया निचला नगर। ठीक, दोनों हिस्सों की चार दीवारों की पक्की, जो दोनों हिस्सों में उनकी क्या चार दीवारें हैं, जो भी दीवार रहती थी वो पक्की ईंटों की बनाई जाती थी। जो भी जो इन नगरों की पक्की जो दीवारें थी पक्की ईंटों की बनाई जाती थी। इसकी ईंटें इतनी पक्की थी कि हजारों साल बाद भी आज तक इसकी दीवारें खड़ी रही है। मतलब बहुत पक्की ईंटें हैं इसकी, आज भी इसकी जो दीवार है वो खड़ी हुई है, मिलती है। ठीक, ईंटों की चिनाई इस तरह करते थे जिससे कि दीवार खूब मजबूत मजबूत रहे। चिनाई का मतलब होता है मतलब अच्छे से उसे मजबूत तरीके से एक ईंट को दूसरे ईंट पे बांधना, मतलब इससे ईंट दोनों ईंटों का जोड़, दोनों को ईंटों को इस प्रकार रखना कि वो जल्दी से टूटे ना, ठीक, ना जल्दी गिरे। इसके अलावा कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई। इनमें कुछ खास इमारतें भी थी न कुछ नगर दुर्ग में। जैसे मिसाल के तौर पर हम कह सकते हैं कि मोहनजोदड़ो का खास तालाब, जो इन इमारतें थी इनमें एक विशेष थी, विशेष इमारत मोहनजोदड़ो का तालाब, जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नान नगर कहा गया, जिसे क्या ना, नाम दिया गया? महान स्नान नगर, क्योंकि बहुत बड़ा तालाब था जिसमें क्या पूरे गांव के लोग आके नहा सकते थे, इसलिए महान स्नान नगर कहा गया। इस तालाब को बनाने के लिए ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया। इस तालाब को ईंट और प्लास्टर से बनाया गया। इसमें पानी का रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई, जिससे पानी का रिसाव ना हो तालाब में से, तो इसके लिए क्या किया गया, प्लास्टर के, के ऊपर चारकोल चढ़ा, चारकोल की परत चढ़ाई गई। इस सरोवर में दो तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई। जो सरोवर है इसमें दो तरह से सीढ़ियाँ बनाई गई। जैसे देखिए यहाँ पे ये आप देख सकते हैं डायग्राम में, ये देखिए महान स्नान नगर से क्या आप अच्छे देख सकते हैं कि इसमें दो तरह सीढ़ी बनाई गई है, एक तो ये है और एक यहाँ से नीचे उतरने के लिए, नहाने के लिए, तो दो तरफ सीढ़ी बनाई गई है। ठीक, इसको आप अच्छे से देख लीजिए, इसमें दो तरह की सीढ़ी है। फिर भवन, नाले और सड़कें। पुराने ज़माने की मतलब हड़प्पा सभ्यता में भवन कैसे होते थे, उधर के नाले कैसे होते थे और सड़कें कैसी होती थी, उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो देखिए इन नगरों के आमतौर पर एक या दो मंजिल होते थे। मतलब जो इन नगरों में जो घर होते थे वो तो एक मंजिल होंगे या दो मंजिल होंगे, उससे ज़्यादा नहीं होते थे। आमतौर पर एक या दो मंजिल। घर के आंगन के चारों तरफ कमरे बनाए जाते थे। ठीक, अधिकांश घरों में एक अलग स्नान घर होता था, मतलब सभी घरों में एक अलग से स्नान घर, ठीक, स्नान घर होता था। उसके बाद कई नगरों में ढके हुए नाले होते थे। ढके हुए नाले मतलब नाली, अंडरग्राउंड नाली बोलते हैं इसे आज, वो होती थी। हर नाली में हल्की ढलान होती थी, मतलब नीचे की ओर, ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों की नालियों को सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था। जो भी घर की नाली, मतलब जो भी घर से पानी निकलता है ना, उसे जो रोड से पानी बह रहा है, रोड की नाली से जोड़ दिया जाता था, जिससे घर का भी जो पानी है मतलब भाई वो रोड की नाली से मिल जाए, वो पानी अपने स्थान पर सही चला जाए। उसके बाद नगरीय जीवन। पहले हड़प्पा सभ्यता का नगरीय जीवन कैसा था, जो नगर में रहने वाले लोग वो किस तरह से रहते थे, क्या करते थे, क्या खाते थे, किन वस्तुओं का यूज़ करते थे, तो वो सभी उनका पूरा जीवन। देखिए नगरीय जीवन। हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती थी, मतलब शांत इलाका नहीं था, बहुत हलचल रहती थी, बहुत भीड़ भाड़ इलाके रहते थे। यहाँ पर ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। मतलब जो भी शहर में रहते थे वो कुछ ना कुछ अपने दिमाग में सोचते थे कि इस तरह की इमारत बनानी है, कुछ अलग इमारतें बनाने की भी सोचते रहते थे।
वो भी यहाँ के, वो यहाँ के क्या होते होंगे? शासक। शासक का मतलब होता है राजा होते होंगे। यह भी संभव है कि ये शासक लोगों को भेजकर दूर दूर से धातु, बहुमूल्य पत्थर और अन्य उपयोगी चीज़ें मंगवाते होंगे। मतलब ये जो राजा थे वहाँ के, वो दूर दूर नगर में जाके अपने आदमियों को भेजते थे और वहाँ की बहुत बहुमूल्य वस्तुएँ, पत्थर और बहुत सी धातु लाते थे, जिससे वो अच्छी से अच्छी इमारतें बना सके। ठीक? और शायद शासक लोग खूबसूरत सोने चांदी से बने आभूषणों से जैसी कीमत चीज़ों को भी, जो यहाँ के शासक थे वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और सोने हीरो से चढ़े आभूषण भी अपने पास रखते थे। इन नगरों में लिपिक भी होते थे। ठीक, लिपिक जो मोहरों पर ही लिख देते थे। लिपिक का मतलब होता है सिक्कों पर लिखना। तो सिक्के पर लिखा हुआ आता है ना, जैसे आज सिक्के देखेंगे तो पाँच रुपये या भारत लिखा आता है, ऐसी लिपिक, लिपिक वो लोग होते हैं जो सिक्कों पे कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक, तो लिपिक होते थे जो मोहरों पे कुछ भी लिख देते थे। शायद अन्य चीज़ों पर भी लिखते होंगे, मतलब मोहरों के अलावा किसी और चीज़, बर्तनों पे नाम लिखा जाता है ना किसी पे भी। इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे। शिल्पकार का मतलब होता है जो वस्तुएं बनाते हैं, अपनी कला दिखाते हैं। कोई भी शिल्पकार का मतलब हो गया जैसे कुछ भी लकड़ी की चीज़ बनाना या मिट्टी की चीज़ बनाना या तो क्या बोलते हैं लोहे की चीज़ बनाना, उसे शिल्पकार कहते हैं। ठीक, लोग लंबी यात्रा भी करते थे, मतलब दूर दूर स्थानों पर भी आते थे घूमने के लिए। वहाँ से जो भी उनके लिए अच्छी वस्तु होती थी उपयोगी, उनके काम की वस्तु, वो खरीद लाते थे। साथ ही सुदूर देशों के और जैसे कहानी सुनते थे। जैसे आज हम रह रहे हैं यहाँ पे, लेकिन हम अमेरिका दिल जैसे दिल्ली मुंबई कहानी सुनते रहते हैं ना अमेरिका की, ऐसे ये भी कहानी सुनते थे। उनके पास मिट्टी के खिलौने भी होते थे जिनसे बच्चे खेला करते थे। मतलब पुराने ज़माने में मिट्टी के खिलौने होते थे जिनसे बच्चे खेला करते थे, आज भी खेलते हैं। जैसे आप इन शेप में देख सकते हैं, ये देखिए, ये जो मिट्टी के, ये मिट्टी के खिलौने हैं, ठीक। और ये है मतलब सिक्कों पे की हुई उनकी शिल्पकारी, ये वाली, यहाँ पे उन्होंने शिल्पकार लिखा हुआ है सिक्कों पे। अभी सिक्के गोल नहीं है, कैसे भी हो सकते किसी भी आकार के। नगर और नए शिल्प, बाद में उन्होंने क्या किया, नए नए आभूषण बनाने लगे, नए नए शेप के, क्योंकि वहाँ के लोगों का सुंदर सुंदर आभूषण खरीदने का बहुत शौक था। तो देखिए इनमें देख सकते हैं आप, इन्होंने नए नए आभूषण बनाने शुरू कर दिए। ठीक, देखिए इस तरह की मूर्ति, फिर उसके बाद मूर्तियों पे आ गए, मूर्ति बनाना भी उन्होंने प्रारंभ कर दिया। तांबे की वस्तुएं, मतलब पक्की मिट्टी सबसे मूर्ति बनाने लगे। तांबे के बाद मूर्तियाँ भी उन्होंने बनाना सीख लिया।
फिर कच्चे माल की खोज, उन्होंने कच्चा माल कैसे प्राप्त किया? तो कच्चा माल, उन कच्चा माल कहते कैसे वो जानते हैं हम। कच्चा माल उस चीज़ को कहते हैं जो प्राकृतिक रूप से प्राप्त होता है। प्राकृतिक मतलब जो हमें पृथ्वी देती है, पर्यावरण हमें जो चीज़ देती है प्राकृतिक नेचर, उसे बोलते हैं प्राकृतिक। या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं, या तो किसान बनाएंगे उस चीज़ को या पशुपालक, ठीक। जैसे लकड़ी या धातु के एक्स प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल है, मतलब लकड़ी भी एक क्या है, प्राकृतिक चीज़ है, यह हमें पेड़ों से मिलती है, इसे कोई बनाता नहीं है, स्वयं लकड़ी हमें पेड़ों से मिलती है। देखिए इनसे फिर कई तरह की चीज़ें बनाई जाती है। लकड़ी से क्या बहुत सी चीज़ें बनाई जाती है, बेड बनाए जाते हैं, पलंग, सोफ़ा, ठीक। उसके बाद कताई बुनाई करके कपास मिलता है, ठीक, ठीक, कपास मिलता है, कच्चा माल खेतों से मिल जाता है कपास, जिससे बाद में क्या बनाया जाता है, इसकी कताई बुनाई करके कपड़े बनाए जाते हैं। और हड़प्पा में लोगों को कई चीज़ें मिलती थी, जैसे तांबा, लोहा, सोना, चांदी, बहुमूल्य पत्थर भी दूर दूर से आयात करते थे, लेकर आते थे मतलब, ठीक। ये जैसे आप देख सकते हैं इन शेपों में। नगरों में रहने वाले लोगों के लिए भोजन, वहाँ के लोग किस तरह का भोजन करते थे? तो लोग नगरों के अलावा गाँव में रहते थे। जो पहले के लोग हैं वो नगरों में भी रहते थे और गाँव में भी रहते हैं आज के जैसे। आज में, आज भी लोग गाँव में ज़्यादा रहते हैं, नगरों में कम रहते हैं, ठीक। वे अनाज उगाते थे, वे अनाज उगाते थे और जानवर को पालते थे, ठीक। किसान और चरवाहे इस शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। मतलब जो शहरों में लोग रह रहे हैं ना, जैसे शहरों में कौन बड़े बड़े लोग रहते थे, जैसे शासकों, लेखक रहते थे या तो मंत्रीगण, उनको खाना कौन पहुंचाता था? गांव के लोग, जो गांव के किसान रहते थे ना, पशुपालक, वो खाना पहुंचाते थे। इस पौधों के अवशेष में पता चलता है कि हड़प्पा में लोग किस तरह खेती करते थे। गेहूं की, जौ की खेती, दालें, मटर, धान, तिल, सरसों, इस तरह की खेती हुआ करती थी पहले, ठीक। और ज़मीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग किया जाता था, मतलब उन्होंने हल की, हल को भी बना लिया था। जैसे आप इस शेप में देख सकते हैं, इसे हल बोलते हैं, ठीक। देखिए इसमें इसको हल बोला जाता है। इसे, इससे क्या होती है, ज़मीन की जुताई। आज किससे होती है ज़मीन की जुताई? आज होती है ट्रैक्टरों से, लेकिन पहले के ज़माने में लोग इस हल का यूज़ करते थे ज़मीन को जोतने के लिए, ठीक। हड़प्पा काल में हल तो नहीं बच पाए क्योंकि वे प्राय लकड़ी से बनाए जाते थे। जो खोज हुई हड़प्पा की, इसमें हल नहीं मिले हैं क्योंकि लकड़ी के हुआ करते थे। तो अब हड़प्पा को तो सैंतालीस हज़ार सौ साल पुरानी है, तो आज के ज़माने में तो मिलेगी नहीं, तो ये ख़त्म हो चुके हैं। लेकिन आज के ज़माने में हल है, वो भी नए ज़माने के हल, ठीक है। इस क्षेत्र में बारिश कम होती थी, इसलिए सिंचाई के लिए लोगों ने कुछ तरीके अपनाए। क्या पहले बारिश कम होती थी और खेत के लिए पानी तो ज़रूरी है सिंचाई के लिए, तो उन्होंने नए नए तरीके अपनाए। जैसे पानी का संचय किया जाता था। संचय का मतलब है पानी की बचत करना, ठीक। ज़रूरत पड़ने पर उससे फसलों की सिंचाई की जाती थी, पानी को जोड़ा जाता था एक स्थान पर, और ज़रूरत पड़ने पर वर्षा कम हुई उस क्षेत्र में तो जो जो उन्होंने इकट्ठा किया हो इससे भी सिंचाई करते थे।
हड़प्पा के लोग गाय, भैंस, भेड़ और बकरियों को पालते थे। वहाँ के लोग किसको पालते थे? भेड़, बकरी, गाय, इन सबको पाला करते थे। बस्तियों के आसपास तालाब और चारागाह होते थे। मतलब वो ऐसी जगह पे अपनी बस्ती बसाते थे जहाँ पे नदी हो या चारागाह है। मतलब चारागाह का मतलब जहाँ पे बहुत सारी घास हो, हरा भरा इलाका, उसे चारागाह बोलते हैं। तालाब, लेकिन सूखे महीनों में मवेशियों के झुंडों को चारा पानी की तलाश में दूर दूर तक ले जाते थे। जिसे आप देखते होंगे राजस्थान के लोग अक्सर इधर उधर घूमते रहते थे, क्योंकि वहाँ पे सूखा इलाका है, पानी की कमी है, जिससे क्या होता है वहाँ पे चारा नहीं उगता। तो पहले भी लोग क्या करते थे, जब गर्मी आती थी तो अपने जो मवेशी रहते थे जैसे भेड़ बकरी, इनको लेके दूर दूर स्थानों पे निकल जाते थे उनको चारा कर खिलाने के लिए। ठीक, गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर का सूक्ष्म निरीक्षण। एक कच्छ के इलाके में खदीर बेत के किनारे धोलीवाड़ा नगर बसा था। मतलब एक सर्वे से पता चला है, निरीक्षण से। निरीक्षण का मतलब होता है किसी चीज़ को खोजना, उसके बारे में पता लगाना। ठीक, सूक्ष्म निरीक्षण मतलब उसके बारे में कम जाना उन्होंने। तो कहाँ? कच्छ के इलाके में खातिर वेद के किनारे धोलीवाड़ा नगर बसा था। उन्हें एक चीज़ का पता चला जो कच्छ है, कच्छ कहाँ पे है? गुजरात में है। इसका एक नगर है खादिर खेत, उसके किनारे एक धोलीवाड़ा नगर मिला है हड़प्पा का। वहाँ के लोग साफ पानी मिलता था। पहले क्या वहाँ साफ पानी मिलता था और ज़मीन उपजाई थी, लेकिन कच्छ में साफ पानी बिल्कुल नहीं मिलता और वहाँ की ज़मीन बिल्कुल उपजाऊ नहीं है, वहाँ पे बिल्कुल रेती इलाका है वो। लेकिन हड़प्पा के समय पे वहाँ बहुत अच्छा पानी मिलता था और वहाँ की मिट्टी बहुत उपजाऊ थी। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे। मतलब हड़प्पा के जो नगर हैं वो दो भागों में विभाजित थे। ठीक, पहला है धोलीवाड़ा नगर, वो भी तीन भागों में विभाजित था। इसके हर हिस्से की चार और पत्थर की ऊंची ऊंची दीवार बनाई जाती थी। यहाँ की दीवार रहती पत्थर की दीवार रहती थी, वो भी बहुत ऊंची ऊंची। ठीक, सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे। यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खोदा गया है। ठीक, जो लिपि का मतलब मतलब भाषा होती है एक प्रकार की, तो ये पत्थरों में बनाई जाती थी, पत्थरों में लिखा जाता था। आज हम अपनी कॉपी किताब में लिखते हैं, लेकिन पहले क्या लोग पत्थरों में लिखते थे, उसे लिपि बोला जाता है। और अभिलेख अभिलेख पत्थरों में लिखे जाते हैं, लकड़ियों पे लिख देते हैं। ठीक, यह एक अनोखा अवशेष है, क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मोहर जैसी छोटी वस्तुओं पर पाए जाते थे। हड़प्पा लोग क्या करते थे, मोहर लगाते थे, जैसे किसी भी सिक्के पे सोना चांदी या कश, इनके जो रहता है ना बीच का शेप या आकृति, उस पर यह मोहर लगाते थे। लेकिन गुजरात के नगर में क्या मिला है, लिपि मिली है, लिपि और अभिलेख। गुजरात की खम्भगत की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी के किनारे एक नगर बसा हुआ है, जिसे लोथल बोलते हैं, जहाँ कीमती पत्थर जैसा कच्चा माल आसानी से मिल जाता है। यहाँ पे क्या शंख धातु से बनाई गई चीज़ें एक महत्वपूर्ण ज्ञान था। यहाँ पर बहुत सी महत्वपूर्ण चीज़ें मिल जाती हैं धातु की बनी हुई, जैसे शंख हुआ, बहुत से पत्थर हुए, कीमती पत्थर यहाँ पे मिल जाते हैं, जैसे आप देख सकते हैं ये। ठीक, मुद्रा, मुद्रा आखिर होते क्या है?
मुद्रा, जिसे मोहर भी बोला जाता है, मुद्रांकन या मेहरबंदी भी बोलते हैं। ठीक ठीक, मुद्रा या मेहर या मोहर क्या होता है? ठीक, मोहर का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता है। जैसे आप जानते होंगे, आप किसी प्रकार कोई सामान लेते हैं, जैसे आपने पी एल्युमिनियम में कोई सामान या बर्तन लिया तो आप उस पर अपना नाम लिखवाते हैं ना, तो वैसी मोहर होती है किसी भी चीज़ को चिन्हित करने के लिए, मतलब ये मेरी चीज़ है, इससे पता लग जाता है कि ये इसकी चीज़ है। जैसे आप अपने बर्तनों पे अपना नाम लिखवाते हैं, ठीक उसी प्रकार वे अपने सिक्कों पे एक मोहर लगाते हैं, जिससे पता चलता है कि ये यहाँ का सिक्का है। ठीक, सभ्यता का अंत का रहस्य, सभ्यता का अंत कैसे हुआ? जो हड़प्पा सभ्यता है इसके अंत का क्या कारण था, किस कारण से ये सभ्यता नष्ट हो गई? तो देखिए, लगभग कितने साल पहले, उन उनचालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक लोगों ने नगरों को छोड़ दिया। जो लोग थे नगरों में रहने वाले, उन्होंने नगरों को छोड़ दिया। लेखन, मुहर, बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर से कच्चे माल का आयात काफ़ी कम हो गया, मतलब दूर से कच्चा माल भी नहीं लाते। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरों से ढेर बनने लगे, मतलब जो कचरों की साफ सफाई भी नहीं होने लगी इन नगरों की, जिससे क्या वहाँ पे कचरा इकट्ठा होने लगा। जल निकासी प्रणाली नष्ट हो गई, जो नालियाँ हैं वहाँ की वो भी नष्ट हो गई, जिससे क्या जल भराव होने लगा। सड़कों पर एक झुग्गियाँ घर बनाने लगे, जो सड़कें थी वहाँ पे लोग घर बना के रहने लगे। ये सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं, इन सब का कारण अभी तक पता नहीं चला कि ऐसा क्यों हुआ है। ठीक, अभी तक खोज नहीं हुई थी। लेकिन कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियाँ सूख गई थी, जो वहाँ की नदियाँ थी बिल्कुल सूख गई थी। और कुछ लोगों का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था, जंगल भी वहाँ के समाप्त हो गए थे। इसका एक कारण और हो सकता है कि ईंटें पकाने के लिए ईंधन की जरूरत पड़ती थी। इसके अलावा मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों से चारागाह नहीं मिल रहा था, वहाँ के पानी की कमी आ गई थी, तो इस तरह यहाँ पे सूखा होने लगा था, जिससे वहाँ के नगर धीरे धीरे नष्ट होने लगे। ठीक, सिंध और पंजाब की बस्तियाँ उजड़ गई थी। सिंध पंजाब में बस्तियाँ थी वो उजड़ गई। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नए छोटी बस्ती जाकर बस गए। मतलब जो यहाँ पे रहने वाले लोग हैं वो कुछ लोग पूर्व में चले गए, कुछ उत्तर में चले गए और वहाँ पे छोटी छोटी झुग्गियाँ बना के रहने लगे। तो इस तरह से हड़प्पा सभ्यता का नष्ट हो गया। अब इसका मूल कारण नहीं मिला है कि हड़प्पा सभ्यता का नष्ट कैसे होगा। अभी बस लोगों का जो खोज कर रहे हैं उनका खाली मानना है, सभी कुछ कुछ लोगों का अलग अलग मानना है। ठीक, कि कुछ लोग यहाँ से दूर चले गए, पानी की कमी आ गई वहाँ पे, जंगल नष्ट हो गए, इस तरह से कई कई कारण निकल के आए हैं, लेकिन अभी तक ये प्रमाणित नहीं हुआ है। इसका मूल कारण क्या है वो अभी तक पता नहीं चला है। देखिए हम उपयोगी शब्द पढ़ लेते हैं कि हमें क्या क्या शब्द पता होना चाहिए। जैसे नगर, नगर आप सभी को पता होगा, जहाँ पे शहर, शहर को भी नगर बोल सकते हैं जहाँ आप रहते हैं। नगर दुर्ग, नगर दुर्ग का मतलब होता है नगर का वह हिस्सा जो ऊंचे स्थान पे हो, जैसे आप अपने नगर जो आप जहाँ रहते हैं गांव या शहर में, शहर को भी नगर बोला जाता है। वहाँ पर जो सबसे ऊपरी इलाका होगा उसको नगर दुर्ग बोला जाता है। शासक का मतलब राजा। लिपिक, लिपिक का मतलब होता है जो सिक्कों पर लिखी जाती है, लिखते हैं ना उसे लिपिक बोलते हैं। मुहर, जैसे आपने देखा होगा, आपने स्कूल में देखा होगा, जो सील साइन लगती है ना उसको मुहर बोलते हैं। जैसे आप कोई भी सील साइन लगती है उसको मुहर बोला जाता है। शिल्पकार का मतलब जो भी वस्तुएं बनाना, कुछ नई कला बनाना, जैसे लकड़ी से, लकड़ी से क्या आदमी बेड बनाता है, सोफा बनाता है, वो भी एक शिल्पकार है। धातु, धातु कोई भी हो सकती है, ऐसे सोना चांदी, ये धातु ही है एक प्रकार की, ठीक। विशेषज्ञ, विशेषज्ञ क्या होते हैं, किसी भी चीज़ की अच्छी जानकारी होना। विशेषज्ञ का मतलब किसी भी चीज़ के ऐसे पृथ्वी के बारे में किसी को अच्छी जानकारी है तो एक विशेषज्ञ हो गया। कच्चा माल, कच्चा माल वह होता है जो प्रकृति से प्राप्त होता है, जैसे लकड़ी, लकड़ी पेड़ पौधे से प्राप्त होती है और पेड़ पौधे क्या स्वयं उगते हैं। हल, हल वो होता है जैसे जुताई होती थी खेतों की, ठीक, आज तो ट्रैक्टर से होती है लेकिन पहले हल से होती थी। सिंचाई, सिंचाई क्या होता है, खेतों में जो पानी देते हैं ना किसी पेड़ पौधे को, उसका मतलब सिंचाई होता है, ठीक। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि किसी प्रकार का आपको कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट मेंशन कर सकते हैं, ये नीचे लिंक में हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं।